आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम सबने मुकेश अंबानी की शादी देखी, बहुत अच्छी बात है, उनके पास पैसा है, उन्होंने शादी दिखाई, हर चैनल पे उसकी नुमाइश हुई, हर जगह जो है सेलिब्रिटीज, मुकेश अंबानी, ये वो। लेकिन आज मैं आपको कुछ चौंकाने वाले आंकड़े बताता हूँ, ठीक है, कि भारत के हालात क्या हैं। ये हमेशा से ही रहे हैं, लेकिन अभी और बदतर हो गए हैं। ये जो सबसे अमीर एक परसेंट लोग हैं ना, नब्बे लाख के करीब, वो चालीस परसेंट वेल्थ ओन करते हैं। Inequality भारत में लगातार राइज हो रही है 2000 के बाद से, सन 2000 के बाद से Inequality लगातार बढ़ती जा रही है। और ये Inequality जो है ये हम सबको ले भी डूब सकती है, क्योंकि जब भी बहुत ज़्यादा Inequality होती है तो हमने अक्सर देखा है कि वहाँ पे रेवोल्यूशन हो जाता है। तो हम उसकी भी बात करेंगे। होली थर्टी कूपन कोड आपको यूज़ करना है, हमारी होली सेल इज लाइफ, तो सारे Courses पे एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट ऑफ है, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो भारत का जो Inequality गैप है वो पीएम मोदी के अंडर ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है, ऐसा इस रिपोर्ट में बोला है। लेकिन देखिए 2000 से ये बढ़ता जा रहा है, it's not about any PM, ये बढ़ता ही जा रहा है। जैसे जैसे डेवलपमेंट होता है, कैपिटलिज्म आता है, तो वैसे वैसे हम सोशलिस्ट से कैपिटलिज्म की तरफ गए तो वैसे वैसे Inequality बढ़ती जाती है। वन परसेंट वर्सेस ninety nine percent debate America में चली थी कि वहाँ पे हर कोई जो भी गरीब था या जो middle class, I am one percent, I am, I am ninety nine percent, I am ninety nine percent, ये होता ही है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में। तभी तो सोशलिज्म इज गुड। पूरा सोशलिज्म आप कभी भी अचीव नहीं कर सकते कि हर किसी को इक्वल, लेकिन हाँ अगर आप काफी हद तक उसको अचीव कर लेते तो बहुत अच्छी बात है, बट उसके भी अपने ड्रॉबैक्स हैं। सबसे बड़ी बात यह है ना कि आप हर एक चीज से बढ़िया बढ़िया, अ, मतलब जितनी भी थ्योरीज आप उनसे बढ़िया बढ़िया चीजें निकाल लो, ठीक है ना। बस वही बात है कि अगर आपको मटर पनीर अच्छा लगता है लेकिन मटर पनीर की ग्रेवी बहुत कड़वी है तो पनीर पनीर निकालो, बाकी छोड़ दो। तो अगर हम ऐसे करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो यहाँ पे 40% देश की जो वेल्थ है वो रिचेस्ट 1% के पास है, सबसे बड़ी बात। सो टॉप 1% या लगभग 9.2 मिलियन, बयानवे लाख लोगों के पास इतनी वेल्थ है, और 22.6% जो पूरे देश की इनकम है उसमें अकेले 23% इनकम जो है वो इनके पास है। ये हाईएस्ट शेयर हमको देखने को मिला है पिछले 100 सालों में, नाइनटीन ट्वेंटीज में। एंड वेल्थ की भी हमने बात की, तो बेसिकली जो Inequality एक्सपर्ट थॉमस पिकेटी है उन्होंने ये बोला है। थॉमस पिकेटी आपको पता ही है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोनॉमिस्ट है, जो कि कई बार बहस, इनकी फेमस बहस बड़ी फेमस हुई थी, ठीक है। अरे मतलब छोड़ो अच्छा उसको, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि ये बहुत बड़े एक्सपर्ट इकोनॉमिस्ट ने बोला है। अभी आप डेटा देख लो, अच्छा डेटा पे भी यहाँ पे बरसे कि डेटा एक्यूरेट नहीं है, डेटा क्वालिटी पुअर है। अगर हमको प्रॉपर डेटा मिलेगा तो हम और अच्छे से इसको कर पाएंगे। तो ये आप चार्ट देखिए, यहां पे टॉप वन परसेंट और टॉप टेन परसेंट इनकम बताई गई है कि भारत में जो टॉप वन परसेंट है उनकी इनकम कितनी है और टॉप टेन परसेंट की उनकी इनकम कितनी है, ठीक है। तो लगभग ग्यारह परसेंट जो हमारे टॉप ग्यारह परसेंट है, ठीक है ना, सबसे अमीर, टॉप वन परसेंट में अमीरों में अमीर, टॉप टेन परसेंट अमीर हो गए, तो वो कितना उनके पास वेल्थ है। तो ये वेल्थ का आंकड़ा है, आगे अभी हम इनकम की बात करेंगे। तो इसमें आप देख सकते हो कि जो शेयर है ये ट्रायंगुलर में, ये आप देखो इनकम, पहले आप ये पहले टॉप वन परसेंट की बात करते हैं, ये टॉप वन परसेंट देखो आप, अब टॉप वन परसेंट में ये यहां पे आके रुकी है, यानी कि twenty two point six percent. ये, ये कहां पे थी? ये कम थी, ये भी, ये लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास थी, लेकिन ये बढ़ते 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 ये देखो नाइनटीन थर्टी सेवन में बहुत ज्यादा आई, ठीक है, फिर एकदम से नीचे गिरी और फिर करते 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 आज यहां पे ये खड़े हुए हैं। जो टॉप वन परसेंट है, जो सबसे सुपर अ-, अदानी अंबानी, ये दो हज़ार बाईस में यहां पे। फिर उसके बाद वेल्थ में अगर बात करते हैं तो वेल्थ तो इनकी चालीस परसेंट के आसपास, यहां पे ये पूरी जो सॉरी ये इधर पे यहां पे खड़े हुए हैं फोर्टी परसेंट। और इसमें भी अगर आप देखो ना तो पहले ये बहुत कम थी, ठीक है ना, लेकिन ये बढ़ते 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 यहां पे खड़ी हुई है। ये टॉप वन परसेंट है। अब टॉप, टॉप टेन परसेंट पे आ जाओ, ये देखो टॉप टेन परसेंट तो सीधा ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई है, ठीक है ना, तो ये तो ये लगभग फिफ्टी एट परसेंट पे खड़े हुए हैं। टॉप वन परसेंट जो है वो फिफ्टी एट परसेंट इनकम। और यहां पे अगर आप वेल्थ की बात करो तो वेल्थ में भी अगर आप देखो ना तो वो भी बहुत अच्छी खासी है, ठीक है ना। तो बेसिकली यहां पे कहने का मतलब यही है कि ग्रोथ बहुत ज्यादा हुई है, जो टॉप इलेवन परसेंट है उनकी वेल्थ के मामले में भी और इनकम के मामले में भी अच्छी खासी जो है। एक तो ससुरा ये फोन अब मैं ना साइलेंट कर दूंगा, ठीक है। अब ये दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस के आंकड़े देखो, इसमें भी आपको बढ़ावत देख, बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। टॉप वन परसेंट देखो वेल्थ के मामले में भी देखो बाईस से तेईस में भी ये ग्रोथ ही हुई है, ठीक है, डिस्पाइट की Economic स्लो डाउन है लेकिन फिर भी यहाँ पे ग्रोथ हुई है। टॉप वन परसेंट जो सुपर रिच है और टॉप टेन परसेंट में ये अगेन यहां पे भी, इसमें भी अगर हम इन ये, अ, वेल्थ की बात करें तो ये देखने को मिली है। और ये फिर ये आप देख लो, ठीक है ना, जो इनकम की बात करें ये भी जो ग्रीन में है ना वो वेल्थ है, ठीक है ना। तो और इनकम की बात करें तो इनकम भी इंक्रीज इनकी देखने को मिली है फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास, और ये वेल्थ भी देखने को मिली है, ठीक है ना, दो हज़ार बाईस से तो दो हज़ार दो होगा ये बेसिकली दो हज़ार दो से पिछले बीस सालों में। तो ये भारत के इस समय हालात है, राइट। तो billionaire Raj headed by modern bourgeois, bourgeois कौन है? बुर्जुआ कैपिटलिस्ट, राइट। रशिया में बुर्जुआ रेवोल्यूशन, कार्ल मार्क्स ने बोला था ना कि यही कैपिटलिस्ट आपको छीन लेते हैं, आपको खत्म कर देते हैं। देखिए नौकरियाँ मिलती हैं, यस नौकरियाँ मिलती है, लोग कमाते हैं, लेकिन बोला था ना कि यही जो कैपिटलिस्ट हैं, all the labours of the world unite, सारे दुनिया के जो भी काम कर रहा है सब यूनाइट हो जाओ, क्योंकि आपको कुछ मिल नहीं रहा है, आपको कुछ नहीं, बस आपको उतना ही मिल रहा है जितना आपके जीने के लिए पर्याप्त हो, बाकी सब किसकी जेब में जा रहा है, जो आपका मालिक है। मेहनत तो आप कर रहे हो। तो ये यहाँ पे बोला गया था। तो अब Billionaire Raj की बात की गई है कि भाई ये जो मॉडर्न बुर्जुआ है ना, इस समय बहुत ज्यादा अनइक्वल है। इनफैक्ट ब्रिटिश राज में भी इतना ज्यादा अनइक्वालिटी नहीं थी जितनी अभी ये भगत सिंह ने यही तो बोला था ना। भगत सिंह ने कहा था कि देखिए हम एक ऐसा रेवोल्यूशन लाना चाहते हैं ना जो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल हो, शॉर्ट टर्म के लिए हम बात नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि आज गोरे जाएँगे फिर कौन बैठ जाएगा। तो डाइवर्जेंस हमको देखने को मिला। अब ये बोला गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर फर्दर डाइवर्जेंस हुआ और ज्यादा सोशल इक्वालिटी बढ़ी तो देश में एक सोशल unrest हो सकता है। ये एक बहुत बड़ी बात बोल दी है कि अगर और ज्यादा डाइवर्सिटी, डाइवर्जेंस हुआ, इन अनइक्वालिटी अगर और ज्यादा हुई तो सोशल unrest हो जाएगा। तो द व्हाइट टाइगर बहुत शानदार किताब है, आप देखिएगा, पढ़िएगा उसे। इनइक्वालिटी गैप जो है वो नाइनटीन नाइंटीज़ में, क्योंकि हमने जब अपनी इकोनॉमी खोली उससे पहले तो सोशलिज्म था, तब यहां पे बहुत लोगों को मौका मिला। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, याद रखिए। बिजनेस करिए, खूब पैसा कमाइए, और कैपिटलिज्म में ये होगा ही। बिजनेस में या तो आप, मैं बता तो रहा हूं कि अब ये स्टार्टअप का जमाना है, कोई भी बिजनेस कर सकता है, लेकिन बात यह है ना कि ये क्या दर्शाता है कि जो ज्यादा वेल्थ और ज्यादा इनकम है वो कुछ ही लोगों के पास इस समय कॉन्सेंट्रेटेड है। अब एक समय जब कैपिटलिज्म आया था तो ऐसा बोला गया था कि ये जो अमीर, बहुत अमीर लोग हैं, ये अपनी वेल्थ जो है वो गरीबों को देंगे, ये सोशल जो है उत्थान करेंगे, लेकिन ऐसा हमको देखने को नहीं मिलता। जो अमीर है वो और अमीर होता जाता है। जिनके पास इतनी वेल्थ है, कहते हैं ना कि अगर अंबानी या बिल गेट्स का अगर मान लो हजार रुपए गिरे हैं तो जितनी देर उसको उठाएँगे ना दस हजार का लॉस हो जाएगा। तो जितना पास ऑन होना चाहिए वो हमको देखने को नहीं मिलता है। तो 2014 और 2002 से 23 की बात करें तो राइज जो हुआ है वो काफी ज्यादा वेल्थ कॉन्सेंट्रेशन में हमको देखने को मिला है। तो ये आप देख सकते हैं देशों के हालात। तो सबसे पहले तो ये अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में भी अगर आप देखो तो टॉप टेन परसेंट जो शेयर है वो बहुत ज्यादा है और टॉप वन परसेंट भी। तो अगर आप दोनों को मिला दो तो ये देश का मतलब ग्यारह परसेंट वेल्थ और इनकम अगर आप मिला दो तो अच्छी खासी, मतलब आप समझ रहे हो ना कि बचा ही क्या। ठीक है, इंडिया देखो, इंडिया में क्या बैलेंस्ड है, 57.7 परसेंट टॉप 10 परसेंट की इनकम, जो दुनिया पूरे देश की जो शेयर है उसमें इनकम है 57.7 परसेंट है और 22.6 परसेंट। ब्राजील की अगर बात करते हैं तो ब्राजील में भी, इसमें भी अच्छा खासा गैप। मैंने बताया ना कि जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। अब आप बोलेंगे सर चाइना में भी देखने को मिल रहा है, बिल्कुल सही बात है भैया। यहाँ पे अगर वेल्थ की टॉप, टॉप वन परसेंट है तो जो टॉप इन, इनकम अगर आप देखो तो 15.7 परसेंट है और टॉप 10 परसेंट फोर्टी तो ये हर जगह देखने को मिलता है। जो अमीर होते हैं वो अमीर होते ही जाते हैं, वो बिजनेस खोलते जाते हैं। और क्या होता है, मिडिल क्लास की मेंटालिटी होती है कि भाई देखो हमारी सैलरी आ रही है, उतने में ही हम ठीक, हमारा गुजर बसर चल रहा है, चलो ठीक है 10-15 साल बाद एक मकान ले लेंगे, एक गाड़ी हो जाएगी, एक कुत्ता पाल लेंगे, शादी तो हो ही गई है, दो बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ा लेंगे, बस हमारी ज़िंदगी बीत जाएगी, ज़्यादा हमको पचड़े में नहीं पड़ना है, हमको लॉस नहीं झेलना है। हमको ये नहीं भूलना चाहिए, हम देखिए क्रिटिसाइज तो कर देंगे, लेकिन आप ये भी तो समझिए कि इन लोगों ने यहाँ पे आने तक मेहनत की है, ठीक है ना। तो ये भी बात है। फ्रांस की अगर बात करें तो फ्रांस में आपको ज़्यादा देखने को कॉन्ट्रास्ट नहीं मिलेगा। यूके में भी 33.7% और 10.2%। खैर यूरोपियन देशों की यहाँ पे बात नहीं होनी चाहिए क्योंकि Europe already per capita income अच्छी खासी है वहाँ पे। वेल्थ में देख लो आप, वेल्थ में भारत की बात करें तो भारत के फिर भी हालात बेटर हैं। बाकी देशों के आप हालात देखो, साउथ अफ्रीका में तो 85.6% वेल्थ है टॉप 10% के पास और 54.9% टॉप 1% के पास। आप समझ रहे हो। बाकी आप देशों के हालात देख लो, यहाँ पे आपके सामने हैं, बट क्योंकि हम भारत की बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे नरेंद्र मोदी का जो टर्म है, उन्होंने जो ओवरऑल इनकम ग्रोथ है, सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट रेट्स, इसमें डिक्लाइन हमको देखने को मिला है 2017 से 2008 और एक्सपोर्ट्स भी डिक्लाइन हुए हैं। वर्ल्ड इनइक्वालिटी डेटाबेस से ये फिगर्स लिए गए हैं। भारत की जो इनकम इनइक्वालिटी है ये इस समय हाईएस्ट है दुनिया में। आप समझ रहे हो, एक बहुत कमा रहा है, मैंने बताया ना कि खूब बड़ा सा मॉल बना दो, बाहर से देखो सब चंगा सी, लेकिन एक्चुअल में सब नंगा सी। तो और उसके सामने ही आपको बहुत सारे गरीब लोग देखने को मिल जाएंगे जो खाने के लिए स्ट्रगल करते हैं। मंदिर में जाओ, दस रुपए का नोट हिला दो, उसके बाद आपको पता चल जाएगा भारत में कितनी भयानक इनइक्वालिटी है। पेरू, येमेन और बाकी कुछ स्मॉलर कंट्रीज के साथ भारत की बात करें तो Bharat is actually ranked in the middle of the pack. अगर वेल्थ शेयर की बात करें, ब्राजील और साउथ अफ्रीका इस लिस्ट को टॉप कर रहे हैं। तो जैसा कि हमने बताया कि 1991 के बाद ये राइजिंग इनइक्वालिटी हमको देखने को मिली कि मौका मिल गया, ठीक है, बहुत सारा बिजनेस, अब जो बिजनेस बना सकते थे उन्होंने बिजनेस बनाया जबरदस्त तरीके से, लेकिन मिडिल क्लास जो 40% था वो है ही नहीं कहीं। टैक्स सबसे ज्यादा कौन, आपको बहुत बहुत ज्यादा अमीर लोग टैक्स नहीं देते, मतलब वो बच जाते हैं, लेकिन ये जो मिडिल 40 मिडिल क्लास एक्चुअल में तो सबसे ज्यादा भार इन्हीं के ऊपर आता है, ठीक है। और मिडिल क्लास अपनी मिडिल इनकम से खुश भी है, है ना, वो कभी उस चीज से बाहर ही नहीं निकलना चाहता, है ना। मिडिल इनकम ट्रैप जिसको कहते हैं कि ठीक है यार जो हो रहा है ठीक है, क्या ही हम करेंगे। तो 1961 से लेकर 81 तक मिडिल क्लास और रिचेस्ट उनका आइडेंटिकल शेयर था वेल्थ में, कमाल है। वो वेल्थ में मिडिल क्लास और, अ, जो पहले मिडिल क्लास तो बाद में आया ना, 1947 के बाद कंसेप्ट आया। पहले तो या तो गरीब गरीब होते थे, अमीर होते थे, इन बिटवीन कुछ था ही नहीं।
लेकिन आज आइडेंटिकल शेयर है वेल्थ में 1981 तक, लेकिन उसके बाद अगले 30 सालों तक बहुत ज्यादा हो गया। मिडिल क्लास जो 40 परसेंट है वो 31 परसेंट तक नहीं पहुँच पाया, और 2023 में तो उसका शेयर खाली 29 परसेंट है वेल्थ की अगर बात करते हैं, ठीक है ना। तो भारत और चाइना को आप कंपेयर कर लीजिए, ये रेड में चाइना है, मरून में, और ब्लैक में इंडिया है। तो अगर आप चाइना को देखो तो चाइना नीचे है भारत से, टॉप वन परसेंट भारत का ज्यादा है, चाइना का कम है, चाइना नीचे है। और अगर आप यहाँ पे भी इनकम में भी अगर आप करो तो यहाँ पे भी आपको चाइना कम ही देखने को मिलेगा। भारत की जो रेट है, रेट ऑफ इनकम, वो ज्यादा है अमीरों की, और सेम आप वेल्थ की अगर बात करते हैं तो वो भी चीज है, ठीक है ना। तो भारत बस वेल्थ में यहाँ पे चाइना ज्यादा है, लेकिन यहाँ पे भी आपको भारत जो है बाजी मारता दिखेगा। तो इनइक्वालिटी जो है, याद रखिएगा कि एक तो ये जो डेटा आया है, ऑथर कहते हैं कि बहुत अच्छा डेटा नहीं है, अगर हमको और अच्छा डेटा मिले ना तो हम और अच्छे से प्रेडिक्ट कर देंगे कि क्या है। तो अभी तो फिर एक मोटा माटी अनुमान हमने लगाया है, बट हाँ डेटा में ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए तो बहुत सही होगा। अब देखिए यहाँ पे आ, हर एक चीज देखिए, कोई भी अगर रिसर्च आते हैं ना तो उसका एक सोल्यूशन दिया जाता है। तो यहाँ सोल्यूशन ये दिया गया है कि देखिए पॉलिसी सही होनी चाहिए, सुपर टैक्स लगाओ अमीरों के ऊपर, स्कूलों की फीस पाँच हजार। कल मैंने पूछा अपनी वाइफ से कि कितनी फीस जा रही है भांजे की तुम्हारे? पाँच हजार रुपए नर्सरी की फीस महीना। मैं मैं तो चौंक, मैंने कहा क्या रेगुलेट करो भाई इन लोगों को, स्कूलों को बिल्कुल रेगुलेट करो, सरकार को एकदम इसमें कदम लेना चाहिए। क्या कर रहे हैं स्कूल, ठीक है। तो सुपर टैक्स इंडियन बिलियनियर्स पे लगाओ, मल्टी बिलियनियर्स पे लगाओ, बिल्कुल लगाओ, तगड़ा लगाओ, अच्छा खासा टैक्स लगाओ, लगाओ, देखो कौन इनकम कितनी दे रहा है, कौन कितना पैसा दे रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे टैक्स में आप इनकम और वेल्थ दोनों को ही इंक्लूड करो, और उसके बाद आप मेजर यहाँ से जो पैसा आए, आप यही पहले से ही कंसेप्ट था, कैपिटलिज्म का भी यही कंसेप्ट था, ठीक है ना, कि जो भी पैसा आता है वो आप एजुकेशन में लगाओ, हेल्थ पे लगाओ और बाकी चीजों पे लगाओ, अपने आप अच्छा होगा। बट हाँ, बहुत ज्यादा इनकम इनक्वालिटी बढ़ जाती है तो दिक्कत तो होती है। बाकी जो है सो है। <laughs> खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.